अगर आप भी हॉंडा के इस चमचमाते इलेक्टिक के स्कूटर यूगो के बारे में जाने दोड़ा है तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, आज हम स्कूटर में मिलने वाली खासियतों, कीमत और लांच टेर तक की हर जरूरी बात दीटेल्स में बताने वाले हैं, तो बने रही है वीडियो में अन तक, इसके साथ ही हमारे चैनल NJ हिंदी को सब्सक्राइब करके बेल का इक में कंपनी दोनों मॉडल में 1.44 किलो वाट की शमतावाली 48 वाल्ट और 30 आर्स की रिमुवेवल लिथियम आयन बैटरी देगी, वहीं इसके स्टेंडर मॉडल में 1.2 किलो वाट के कंटिन्यूस रेटिड हब मोटर देगी, जो की 1.8 किलो वाट का पीक आउटपुट देग हॉन्डा का ये स्कूटर सिंगल चार्ज में 65 किलो मीटर तक की रिंज देगा और डबल बैटरी के साथ 130 किलो मीटर तक की रिंज देगा, जो की अपने आप में काफी खास है अपकमिंग हॉन्डा यूगो एलेक्टिक स्कूटर में मिलने वाले फीचर्स की अगर हम बात करें, तो कंपनी इसमें बहुत सारे जबरदस फीचर्स को देगी, जिसमें बड़ा सा LCD स्क्रीन देखने को मिलेगा, जिसमें यूजर्स को स्पीड, रेंज, स्कूटर के चार् वाले हैं, साथ ही इसमें 26 लीटर का अंडर सीट स्टोरेज मिलता है, अपकमिंग हॉन्डा यूगो एलेक्टिक स्कूटर की लाँचिंग की बात करें, तो कंपनी से 2022 में कभी भी लाँच कर सकती है, रही बात कीमत की, तो बता दें, अपकमिंग हॉन्डा यूगो को कंपन 70,000 रुपे की शुरुआती कीमत में लॉंच कर देगी अगर हम मुकाबले की बात करें तो भाती बाजार में हॉन्डा यूगो इलेक्टिक स्कूटर का कड़ा मुकाबला उला इलेक्टिक, बजाचे तक और सिंपल वन इलेक्टिक से होगा हमें पता है आप भी आने वाले होन्डा के स्टाइलिश इलेक्टिक स्कूटर को सबसे ज़्यादा पसंद करने वाले हैं तो देर ना करके आज से ही प्लान बना लीचिए होन्डा यूगो के लिए और हाँ वीडियो अच्छे लगा हो तो इसे लाइक और शेर भी करें धन्यवाद